हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर मीनाक्षी मीना। आज हम बीए Part-2 का प्रश्न पत्र ग्रामीण समाजशास्त्र का अध्ययन करेंगे। इसमें आज हमारा टॉपिक है भारत में स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात कृषक संबंध। भारत में स्वतंत्रता के बाद भूमि सुधारों के बाद कृषि संबंधों पर जो प्रभाव पड़े उन्हें आंद्रे बिताई ने इस प्रकार बताया है। परंपरागत नंबर एक, परंपरागत कृषि संस्तरण में परिवर्तन। भूमि सुधारों ने भारत में परंपरागत कृषक संस्तरण के ऊपरी भाग के महत्व को घटा दिया है। बहुत से बड़े जमींदारों, तालुकेदारों तथा जागीरदारों की अवनति हुई है। अब उनकी प्रभुत्वशाली स्थिति नहीं रही है और इसके अतिरिक्त सामंती जीवन के ढंग के बहुत से तत्व समाप्त हो गए हैं। नंबर दो, भूस्वामियों के प्रभुत्व का ह्रास। भूमि सुधारों का एक प्रभाव यह पड़ा कि बड़े-बड़े जमींदारों, जागीरदारों की आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक मामलों में अब प्रभुत्व की स्थिति नहीं रही। अब दूसरों पर किराए पर भूमि जोतने देने वालों का अनुपात अब पहले की तुलना में घट गया है। दूसरे, कुछ पूर्ववर्ती जागीरदार और जमींदार कृषि से होने वाले आर्थिक लाभ को देखते हुए कृषि कार्य में अब प्रत्यक्ष रूप से भाग लेने लगे हैं। आजकल कई जमींदार स्वयं पूंजीपति किसान बन गए हैं और इस प्रकार अब सामंती प्रकार के भूस्वामी के स्थान पर आर्थिक प्रकार के भूस्वामी का महत्व बढ़ा है। नंबर तीन, नवीन प्रकार के भूस्वामियों का उदय। अब नवीन प्रकार के भूस्वामियों का उदय हुआ है और जो वैज्ञानिक उपकरणों की सहायता से खेती करने की ओर अग्रसर हुए हैं। आज भी 100 से 200 एकड़ के खेत या फार्म कई लोगों के पास हैं। इन लोगों ने भूमि की उच्चतम सीमा संबंधी कानूनों से बचने के लिए भूमि का विभाजन अलग-अलग व्यक्तियों के नाम दिखा अवश्य रखा है, परंतु वास्तव में पूरे फार्म पर एक ही परिवार का अधिकार है। आंद्रे बिताई का मत है कि यद्यपि आज अकृषक भूस्वामी या अनुपस्थित प्रकार के भूस्वामी जो अकृषक कार्यों में लगे हुए हैं अपनी भूमि को बेचने की ओर प्रवृत्त हैं, परंतु हमें इससे यह नहीं समझ लेना चाहिए कि भूमि का अधिक लोगों में वितरण हो रहा है। स्थिति यह है कि खेतों से उत्पन्न वस्तुओं की कीमतों के तेजी से बढ़ने के कारण आर्थिक लाभ उठाने हेतु बड़े आर्थिक भूस्वामी और अधिक भूमि खरीदकर अपने खेतों का आकार बढ़ाना चाहते हैं। नंबर चार, भूस्वामी और काश्तकार के बीच की समाप्ति। आंद्रे बिताई का मत है कि नवीन परिस्थितियों में उत्पादन संबंधों के पहले की तुलना में कुछ कम संस्तरणात्मक बनाने में योग दिया है, क्योंकि वर्तमान में भूस्वामी किसी न किसी रूप में खेत पर काम करता है। ऐसे में भूस्वामी और काश्तकार के बीच का अंतर कम हो गया है। नंबर पाँच, भूमि का स्वामित्व एवं विकेंद्रीकरण। आंद्रे बिताई का कहना है कि भारत में कृषि सुधारों के क्रियान्वयन में शिथिलता रही है। इस कारण ये सुधार कृषक सामाजिक संरचना में व्याप्त मौलिक असमानताओं को समाप्त या कम करने में असफल रहे हैं। भूमि सुधार से किराए पर जोती जाने वाली भूमि के क्षेत्र में अवश्य कमी आई है और उच्च मध्यस्थों के अधिकार भी समाप्त हुए हैं, परंतु इससे भूमि का स्वामित्व और केंद्रीकरण कम नहीं हुआ है।
भूमि संबंधों की संरचना वैसी की वैसी बनी हुई है। कृषि के क्षेत्र में हरित क्रांति का विशेष लाभ बड़े भूस्वामियों को ही मिला है। दक्षिण क्षेत्रों में बटाईदारों में खेती सामान्य बात है। नंबर छः, परंपरागत संबंधों का बने रहना। भारत में काश्तकार, बटाईदार, भूमिहीन श्रमिकों के साथ आज भी कई क्षेत्रों में परंपरागत संबंध पाए जाते हैं। नंबर एक, ये लोग अपने भूस्वामियों के प्रति आदर व सम्मान का भाव रखते हैं। नंबर दो, इन लोगों के भूस्वामी से आज भी सामाजिक दूरी पाई जाती है। जाति व्यवस्था ने इस दूरी को बनाए रखने में अत्यधिक योग दिया है, <clears throat> क्योंकि सामान्यतः भूस्वामी उच्च जातियों और भूमिहीन कृषक श्रमिक निम्न जातियों के सदस्य रहे हैं। नंबर तीन, उच्च जातियों से संबंधित भूस्वामी स्वयं अपने खेतों पर हाथ से काम नहीं करते, कृषि संबंधित परिश्रम साध्य कार्य निम्न जातियों के लोग करते हैं। नंबर सात, जीवन के ढंग और कृषक संबंध। भारतीय गाँव में बड़े भूस्वामी पूर्व जमींदार या जागीरदार पक्के मकानों और कोठियों में रहते हैं। बटाईदार तथा कृषि श्रमिक कच्चे मकानों व झोंपड़ियों में रहते हैं। इसी प्रकार दोनों की पोशाक, बोलचाल की भाषा, तौर तरीकों, जीवन के ढंग में काफ़ी अंतर देखने को मिलता है। शिक्षा की दृष्टि से भूमिहीन कृषक व बटाईदार पिछड़े हुए हैं। आंद्रे मिताई का मत है कि अशिक्षित होने के कारण भारतीय भूमिहीन कृषकों को भूमि भूस्वामी और उनके अधिकारों से वंचित रखने में अधिक सफल रहे हैं। नंबर आठ, शक्ति व सत्ता की दृष्टि से कृषक संबंध। भारत में धन, परिस्थिति, शक्ति और सत्ता की दृष्टि से कृषकों में असमानताएँ पाई जाती हैं। ये असमानताएँ कृषकों के आपसी संबंधों को निर्धारित करने में महत्वपूर्ण भूमिकाएँ निभाती हैं। जैसे कि नंबर एक, बटाईदार और कृषि श्रमिक शक्ति संस्तरण की प्रणाली में सबसे निम्न स्तर पर हैं। जाति व्यवस्था तथा परंपरागत विशेषाधिकार इस वर्ग को शक्तिहीन बनाए रखने में मदद देते आ रहा है। नंबर दो, साधारणतः अकृषक जातियों की परिस्थिति सबसे उच्च होती है। इससे नीचे कृषि कार्य करने वाली दस्तकारी जातियाँ आती हैं और सबसे नीचे कृषि श्रमिकों की जातियाँ। नंबर तीन, वर्तमान भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में प्रभुत्व संपन्न कृषक जातियों की शक्ति बढ़ी है। नंबर चार, वयस्क मताधिकार और ग्राम पंचायतों की स्थापना से गाँव में भूस्वामित्व तथा परंपरागत परिस्थिति के साथ साथ संगठित संख्या की शक्ति भी महत्वपूर्ण बन गई है। इसके बावजूद भी भूमिहीन श्रमिकों की शक्ति कम हुई है, चाहे उनकी संख्या कितनी भी ज़्यादा क्यों न हो। अब इसका निष्कर्ष क्या निकलता है, जो विश्लेषण हमने किया, स्पष्ट है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत में किए गए भूमि सुधारों, शिक्षा के प्रसार, कृषि क्षेत्र में नवीन उपकरणों के प्रयोग, गहन खेती आदि से भारतीय कृषि संबंधों में सैद्धांतिक दृष्टि से परिवर्तन आया है, लेकिन व्यवहार में ये परिवर्तन अधिक प्रभावी नहीं हो पाया है। हालाँकि जातीय कठोरता, भू संबंधों की मौलिक संरचना ज्यों की त्यों बनी हुई है, जैसे भूस्वामी कृषक, बटाईदार कृषक और भूमिहीन कृषक। आज की क्लास में इतना ही। नमस्कार।